नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे सहर्ष स्वीकारा है। यह कविता गजानन माधव मुक्तिबोध द्वारा लिखी गई है। सहर्ष स्वीकारा का अर्थ है खुशी खुशी स्वीकारा है। कवि कहता है कि मेरे जीवन में जो कुछ भी है, वह मुझे सहर्ष स्वीकार्य है। मुझे जो कुछ भी मिला है, वह तुम्हारा दिया हुआ है। यहाँ तुम्हारा से कवि का तात्पर्य अज्ञात प्रिय से है। वह प्रिय माँ, पत्नी, बहन या मित्र कोई भी हो सकता है। तथा तुम्हें प्यारा है, मेरी गर्वीली गरीबी, विचार वैभव, गंभीर अनुभव, दृढ़ता, भावनाएँ आदि सब पर तुम्हारा प्रभाव है। तुम्हारे साथ मेरा ना जाने कौन सा नाता है कि मैं जितनी भी भावनाएँ बाहर निकालने यानी प्रकट करने का प्रयास करता हूँ, वे भावनाएँ उतनी ही अधिक मेरे हृदय में उमड़ती रहती हैं। तुम्हारा चेहरा मेरे ऊपर धरती पर चाँद के समान अपनी कांति चमक बिखेरता रहता है। आगे देखें, कवि कहता है कि मैं तुम्हारे प्रभाव से दूर हो जाना चाहता हूँ, क्योंकि मैं भीतर से दुर्बल पड़ने लगा हूँ। तुम ही मुझे दंड दो ताकि मैं दक्षिणी ध्रुव की अंधकारमयी अमावस्या की रात्रि के अंधेरों में लुप्त हो जाऊँ। मैं तुम्हारे उजालेपन को अधिक सहन नहीं कर पा रहा हूँ। तुम्हारी ममता की कोमलता भीतर से चुभने सी लगी है। मेरी आत्मा कमज़ोर पड़ने लगी है। वह स्वयं को पाताली अंधेरों की गुफाओं में लापता होने की बात कहता है, किंतु वहाँ भी उसे अपनी उसी अज्ञात प्रिय का सहारा है। कविता देखिए, ज़िंदगी में जो कुछ है, जो भी है, इसलिए कि जो कुछ भी मेरा है, वह तुम्हें प्यारा है। गर्वीली गरीबी, ये गंभीर अनुभव, यह विचार वैभव सब, दृढ़ता यह, भीतर की सरिता यह, अभिनव सब मौलिक है मौलिक है। इसलिए कि पल पल में जो कुछ भी जागृत है, अपलक है, संवेदन तुम्हारा है। कवि कहता है कि मेरी ज़िंदगी में जो कुछ भी है, जैसा भी है, उसे मैं खुशी से स्वीकार करता हूँ। इसलिए मेरा जो कुछ भी है, वह उसे माँ या प्रिया को अच्छा लगता है। मेरी स्वाभिमान युक्त गरीबी, जीवन के गंभीर अनुभव, विचारों का वैभव, व्यक्तित्व की दृढ़ता, मन में बहती भावनाओं की नदी, ये सब मौलिक हैं, नए हैं। इनकी मौलिकता का कारण यह है कि मेरे जीवन में हर क्षण जो कुछ घटता है, जो कुछ जागृत है, उपलब्धि है, वह सब तुम्हारी प्रेरणा से हुआ है। इसीलिए कवि जो कुछ उसे जीवन में मिला है, उसे खुशी खुशी स्वीकार करता है। इस कविता में रहस्यवादी भावना है।
कवि अपनी हर उपलब्धि का श्रेय अपने प्रिय को देता है। अब प्रिय कोई भी हो सकता है, माँ भी हो सकती है, पत्नी भी हो सकती है, प्रिया भी हो सकती है। संबोधन शैली है, मौलिक है कि आवृत्ति प्रभावी बन पड़ी है। विचार वैभव और भीतर की सरिता में रूपक अलंकार है। पल पल में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। सहर्ष स्वीकारा, गर्बीली गरीबी, विचार वैभव में अनुप्रास अलंकार की छटा है। खड़ी बोली है। काव्य की रचना मुक्तक मुक्तक छंद में है, जिसमें गर्बीली, गंभीर आदि विशेषणों का प्रयोग किया गया है। आगे देखते हैं। जाने क्या रिश्ता है, जाने क्या नाता है, जितना भी उंडेलता हूँ भर भर फिर आता है। दिल में क्या झरना है, मीठे पानी का सोता है, भीतर वह ऊपर तुम। मुस्कुराता चाँद जो धरती पर रात भर, मुझ पर तुम्हारा खिलता वह चेहरा है। कवि कहता है कि तुम्हारे साथ कौन सा संबंध है या ना जाने कौन सा नाता है कि मैं अपने भीतर समाये हुए तुम्हारे स्नेह रूपी जल यानी भावनाओं को जितना बाहर निकालता हूँ वह फिर फिर चारों ओर से सिमट कर चला आता है और मेरे हृदय में भर जाता है। ऐसा लगता है मानो दिल में कोई झरना बह रहा है। वह स्नेह मीठे पानी के स्रोत के समान है जो मेरे अंतर मन को तृप्त करता रहता है। इधर मन में प्रेम है, उधर तुम्हारा चाँद जैसा मुस्कुराता हुआ चेहरा अपने सौंदर्य के प्रकाश से मुझे नहलाता रहता है। यहाँ कवि को अपने प्रिय को अपने प्रिय के अपने आसपास होने की अनुभूति होती है। कवि आंतरिक व बाह्य जगत दोनों ही जो स्थितियाँ हैं वो कवि की उसी प्रिय के स्नेह से संचालित होती हैं। कवि अपने प्रिय के स्नेह से पूर्णतया आच्छादित है। दिल में क्या झरना है में प्रश्न अलंकार है, भर भर में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। जितना भी उंडेलता हूँ फिर भर भर आता है, विपरीत बात है इसलिए विरोधाभास अलंकार है। मीठे पानी का सोता है, रूपक अलंकार है। प्रिय के मुख की चाँद के साथ समानता के कारण उपमा अलंकार है। मुक्तक छंद है, खड़ी बोली युक्त भाषा में लाक्षणिकता है। सचमुच मुझे दंड दो कि भूलूं मैं भूलूं मैं तुम्हें भूल जाने की। दक्षिणी ध्रुवी अंधकार अमावस्या, शरीर पर चेहरे पर अंतर में पालूं मैं, झेलूं मैं उसी में नहालूं मैं, इसलिए कि तुमसे ही परिवेष्टित आच्छादित रहने को रमणीय यह उजेला अब सहा नहीं जाता है, नहीं सहा जाता है। ममता के बादल की मंडराती कोमलता भीतर पिराती है, कमजोर और असक्षम हो गई है आत्मा यह, छटपटाती छाती को भवितव्यता डराती है, बहलाती सहलाती आत्मीयता बर्दाश्त नहीं होती है। कवि अपने प्रिय स्वरूप को, प्रिय स्वरूपा को भूलना चाहता है। वह चाहता है कि प्रिय उसे भूलने का दंड दे। वह इस दंड को भी खुशी खुशी स्वीकार करने के लिए तैयार है। इसके लिए प्रिय को भूलने का अंधकार कवि के लिए दक्षिणी ध्रुव पर होने वाली छह मास की रात्रि के समान होगा। वह उस अंधकार में लीन हो जाना चाहता है। वह उस अंधकार में लीन होकर उसे अपने शरीर, हृदय पर झेलना चाहता है। इसका कारण यह है कि प्रिय के स्नेह के उजाले ने उसे घेर लिया है। यह उजाला अब उसके लिए असहनीय हो गया है। प्रिय की ममता या स्नेह रूपी बादल की कोमलता सदैव उसके भीतर मंडराती रहती है। यही कोमल मम, कोमलता उसे उसके हृदय को पीड़ा पहुंचाती है। इसके कारण उसकी आत्मा बहुत कमज़ोर और असमर्थ हो गई है और वह हर पल भविष्य में होने वाली अनहोनी से डरने लगा है। हम जब किसी से स्नेह करते हैं, हम यहाँ पर माँ का ही उदाहरण ले लेते हैं। जब हम हमारी माता से दूर होने की बात की कल्पना भी करते हैं, माँ को खो देने की भी कल्पना अगर हमारे मन में आ जाती है तो हमें वो घटना, वो जो होने, भविष्य में होने वाली घटना है, उससे ही हम भीतर तक कमज़ोर हो जाते हैं। क्योंकि स्नेह जो है वो हमें, प्रेम जो है वो हमें भीतर तक कमज़ोर कर देता है। यह मुक्तिबोध यहाँ पर कहना चाह रहे हैं। उसे भीतर ही भीतर डर लगने लगता है कि कभी उसे अपनी प्रियतमा, माँ या प्रिया के प्रभाव से अलग होना पड़ा तो वह अपना अस्तित्व कैसे बचाए रख सकेगा। अब उसे उसका बहलाना, सहलाना और रह रहकर अपनापन जताना सहन नहीं होता। वह आत्मनिर्भर बनना चाहता है। कवि अत्यधिक मोह से अलग होना चाहता है। संबोधन शैली है। खड़ी बोली में सशक्त अभिव्यक्ति है, जिसमें तत्सम शब्दों की बहुलता है। अंधकार अमावस्या निराशा के प्रतीक है। ममता के बादल दक्षिणी ध्रुव अंधकार अमावस्या में रूपक अलंकार है। छटपटाती छाती में अनुप्रास अलंकार और बहलाती सहलाती में स्वर मैत्री अलंकार है। सचमुच मुझे दंड दो कि हो जाऊँ पाताली, अंधेरी गुहाओं में, वीवरों में, धुएँ के बादलों में बिल्कुल मैं लापता। लापता कि वहाँ भी तो तुम्हारा ही सहारा है, इसलिए कि जो कुछ भी मेरा है या मेरा जो होता सा लगता है, होता सा संभव है, वह सब तुम्हारे ही कारण के कार्यों का घेरा है, कार्यों का वैभव है। अब तक तो जिंदगी में जो कुछ था, जो कुछ है, सहर्ष स्वीकारा है, इसलिए कि जो कुछ भी मेरा है वह तुम्हें प्यारा है। कवि कहते हैं कि मैं अपने प्रिय के स्नेह से दूर होना चाहता हूँ। वह उसी से दंड की याचना कर याचना करता है। वह ऐसा दंड चाहता है कि प्रिय उसे आसपास कहीं दिखाई ही ना दे। वह पाताल की अंधेरी गुफाओं और सुरंगों में खो जाए, ऐसी जगहों पर जहाँ स्वयं के अस्तित्व का भी अनुभव नहीं होता, या फिर वह धुएँ के बादलों में, उनके भी गहन अंधकार में लापता हो जाए।
जो उसके न होने से बना हो। ऐसी जगह पर भी, अब यहाँ थोड़ा सा विरोधाभासी स्थिति आ गई, कवि अपने प्रिय के प्रेम से दूर भागना चाहता है, कवि अपने आप को मानसिक रूप से, मन से मजबूत करना चाहता है, इसलिए वो चाहता है कि मैं अपने प्रिय माँ या पत्नी या प्रिया के स्नेह से कमज़ोर होता जा रहा हूँ, इसलिए मुझे उससे दूर होना है। लेकिन फिर वह कहता है कि ऐसी जगह पर भी उसे अपने सर्वाधिक प्रिय का ही सहारा है। उसके जीवन में जो कुछ भी है या जो कुछ उसे अपना सा लगता है वह सब उसके कारण है। उसकी सत्ता, स्थितियाँ, भविष्य की उन्नति या अवनति की सभी संभावनाएं प्रिय के कारण हैं। कवि का हर्ष, विषाद, उन्नति, अवनति सदा उससे ही संबंधित है। कवि ने हर सुख दुख, सफलता, असफलता को प्रसन्नता पूर्वक इसलिए स्वीकार किया है क्योंकि प्रियतना प्रियतमा ने उन सबको अपना माना है और वे कवि के जीवन से पूरी तरह जुड़ी हुई हैं। कवि ने अपने व्यक्तित्व के निर्माण में प्रिय के योगदान को स्वीकार किया है। पाताली अंधेरे व धुएं के बादल आदि उपमान विस्मृति के लिए प्रयुक्त हुए हैं। दंड दो में अनुप्रास अलंकार है। लापता की सहारा है में विरोधाभास अलंकार है। काव्यांश में खड़ी बोली का प्रयोग है। मुक्तक छंद है। धन्यवाद।